पे लोग क्या करते हैं, ज्यादा व्यूज लेने के चक्कर में सारी गलती करते हैं। ये बहुत गलत है। आप जिस दिन पकड़े जाएंगे या तो आपका चैनल उड़ा दिया जाएगा। एक दोस्तों, बहुत सारे लोग जब अपने वीडियो को यूट्यूब पे अपलोड करते हैं तो टाइटल लिखते हैं, टैग लिखते हैं और डिस्क्रिप्शन लिखते हैं, और डिस्क्रिप्शन में कुछ ऐसी गलतियां करते हैं। ये गलतियां आप भले ही जानकर करो या अनजाने में करो, ये गलतियां एक दिन आपके चैनल को बर्बाद करके रख देगी। कौन कौन सी गलतियां हैं उन्हीं के बारे में बात करने वाले हैं आज की इस वीडियो में। इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा क्योंकि इस चैनल पर आपको यूट्यूब से रिलेटेड कंटेंट मिलते रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त योगी योगेंद्र और आप देख रहे हैं creator guide. देखिए दोस्तों, टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन का एक्चुअल में मतलब क्या है पहले वो समझ लीजिए। यूट्यूब पर जब हम वीडियो अपलोड करते हैं तो इसको कहते हैं हम एसईओ, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। यानी लोग क्या करते हैं, यूट्यूब पे आके अपनी प्रॉब्लम को सर्च करते हैं। पहले नंबर पर गूगल आता है वर्ल्ड में, जो सर्च इंजन बड़ा है, दूसरे नंबर पर यूट्यूब आता है। तो अब यूट्यूब के सर्च इंजन में कोई आके सर्च करेगा कुछ भी चीज, तो हमारी वीडियो एल्गोरिदम उसके सामने तभी लेके जाएगा जब हम टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन में अपनी वीडियो के बारे में ज्यादा से ज्यादा बता देंगे। यानी एल्गोरिदम को ज्यादा से ज्यादा बता देंगे कि भाई हमारी वीडियो इस बारे में, जब कोई यूजर से सर्च करेगा तो वीडियो उसके सामने रिकमेंड की जाएगी या फिर सर्च में आएगी या कई तरीके से रिकमेंड की जाती है, उस पर क्लिक करेगा और आपको मिलेगा व्यूज। लेकिन यहाँ पे लोग क्या करते हैं, ज्यादा व्यूज लेने के चक्कर में डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी गलती करते हैं। अब सबसे पहली गलती, हैशटैग लगाने का जो सिस्टम है वो डिस्क्रिप्शन में है, आप हैशटैग लगा सकते हैं लेकिन मैक्सिमम पंद्रह ही लगाने चाहिए, इससे ज्यादा नहीं लगा सकते, पंद्रह की लिमिट है। और मैं तो कहूंगा छह सात ही लगाइए, वैसे दिखाई तो तीन ही देने पर छह सात लगा सकते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों के डिस्क्रिप्शन देखे जिनमें वो पंद्रह तो छोड़ो, डेढ़ डेढ़ सौ हैशटैग लगा के बैठे होते हैं। ये बहुत गलत है और ये एक कीवर्ड स्टफिंग है, इससे आपके चैनल को कभी भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अब बात करते हैं दूसरी गलती की। मान लीजिए वीडियो है किसी और टॉपिक पे और आप वीडियो के अंदर दुनिया भर के कीवर्ड डाल रहे हैं। आप सोच रहे हैं मैं पॉपुलर क्रिएटर का नाम डाल दूंगा, मैं उसका ये कर दूंगा, मैं उसका ये कर दूंगा, या मैं कोई पॉपुलर मूवी का नाम डाल देता हूं, मतलब कोई ऐसे पॉपुलर कीवर्ड जो बहुत ज्यादा सर्च होते हैं लेकिन उन कीवर्ड पे आपकी वीडियो नहीं है, यानी आप रॉन्ग कीवर्ड डाल के अपनी वीडियो को रैंक करवाना चाहते हैं। कुल मिला के आप एल्गोरिदम को चीट कर रहे हैं। आप जिस दिन पकड़े जाएंगे या तो आपका चैनल उड़ा दिया जाएगा एक ही बार में, आपको पता भी नहीं चलेगा और आप कहेंगे मेरी तो कोई गलती भी नहीं थी, या फिर आपके चैनल का जो मोनेटाइजेशन है उसको डिसेबल कर दिया जाएगा और आपके पास रीजन आएगा मिसलीडिंग मेटा डेटा। तो ये सब आपको नहीं करना है। अब बात करते हैं तीसरे तरीके की। देखिए टैग बॉक्स के अंदर हम कोमा लगा लगा के बहुत सारे टैग्स डालते हैं। कुछ लोग सारे के सारे टैग्स डिस्क्रिप्शन में कोमा लगा लगा के भर देते हैं, फुल, एकदम फुल भर देते हैं डिस्क्रिप्शन को। ये भी कीवर्ड स्टफिंग है, ये भी आपको नहीं करनी चाहिए, इससे भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अब एक चीज और आती है कि डिस्क्रिप्शन में हम कई बार लिखते हैं क्वेरीज इन सॉल्ड, यानी मान लीजिए मैं एक वीडियो बना रहा हूं कोई ऐसे टॉपिक पर जिस पर मैं कोई चीज आपको सिखा रहा हूं, जैसे मान लो यही वीडियो बता रहा हूं कि डिस्क्रिप्शन सही कैसे लिखे, तो मैंने इसमें कौन कौन सी क्वेरी आपकी सोल्व करी है उनके बारे में मैं पॉइंट लिख सकता हूँ, वन टू थ्री फोर जितना भी लिखना चाहूँ, छह सात या दस तक लिख सकता हूँ। लेकिन कई बार लोग क्या करते हैं, मैंने देखा कॉमेडी वीडियो के अंदर भी क्वेरी सोल्ड लिख रहे हैं, फनी वीडियो है ना, हंसी मजाक वीडियो, रोमांटिक वीडियो या आ, मतलब जोक्स, hindi जोक। अब यार ये क्वेरी नहीं है भाई, क्वेरीज का मतलब ये है कि कोई भी ऐसी क्वेरीज जो आपने वीडियो में सॉल्व किए। तो अगर आपने सच में कोई एजुकेशनल वीडियो बनाया है, उसमें कुछ क्वेरीज सॉल्व किए तो आप लिख सकते हैं। फनी वीडियो के अंदर मैंने देखे हैं, गेमिंग वीडियो के अंदर भी डाल देते हैं, इनका मतलब क्या है। अब बात करते हैं एक और गलती की। बहुत सारे जो गेमिंग चैनल्स हैं वहां पे मैंने देखे इतने सारे इतने सारे अननेसेसरी टैक्स भर के रखते हैं और लिख देते हैं इग्नोर these tax. भैया इग्नोर से मतलब नहीं, एल्गोरिदम को आप चीट कर रहे हो। अगर आप पकड़े जाओगे तो आपको प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। आप डिस्क्रिप्शन में अपने टाइटल को कॉपी करके डाल सकते हैं, उसके बाद अबाउट द वीडियो में वीडियो के बारे में लिख सकते हैं, इसके उसमें आप कीवर्ड का इस्तेमाल करते हुए लिख सकते हैं। इसके बाद अगर एजुकेशनल वीडियो है तो आप क्वेरी सॉल्व कर सकते हैं, वो लिख सकते हैं। अगर एजुकेशनल है तो कॉमेडी या डांस वीडियो में क्वेरी सॉल्व मत लिखना भाई, कोई मतलब नहीं है उसका, वो बेकार चीज है। इसके अलावा आप पंद्रह मैक्सिमम हैशटैग लगा सकते हैं। इसके अलावा पुरानी जो आपकी प्लेलिस्ट या वीडियोज है उनके आप लिंक्स लगा सकते हैं, अपनी सोशल मीडिया के लिंक्स लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कुछ भी कीवर्डिंग गलत सलत करते हैं तो ये एक कीवर्ड स्टफिंग है और ये आपके चैनल को कभी भी बर्बाद कर सकती है। मोनेटाइज तो कभी भी कभी भी डिसेबल हो सकता है और मिसलीडिंग मेटाडाटा लिखा हुआ आ जाएगा। तो अगर आप एक यूट्यूबर अच्छा बनना चाहते हैं, जीवन भर यूट्यूब पर रहना चाहते हैं, हमेशा वीडियोस बनाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कोई प्रॉब्लम आपको ना हो, तो डिस्क्रिप्शन में इन गलतियों को बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करें। इसी तरह का कंटेंट मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ। चलिए मिलता है अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।